ये Apharan है दोस्तों। यहाँ सबका कटेगा दोबारा।
रूस Ukraine युद्ध को आज एक महीने से ऊपर हो चुका है। ऐसे वक्त में दुनिया भर से Ukraine के लिए सपोर्ट मांगा जा रहा है। दुनिया के सबसे बड़े फिल्म अवार्ड्स की जिम्मेदारी भी बनती थी अपने प्लेटफॉर्म को यूज कर Ukraine की आवाज़ दुनिया के सामने उठाने के लिए। Oscar के मंच का इस्तेमाल पहले भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स डिलीवर करने के लिए हुआ है। मिनी Oscar कहे जाने वाले गोल्डन ग्लोब्स का 2017 वाला एडिशन याद, जब मेरिल स्ट्रीप ने तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को हड़काया था। अकेडमी अवार्ड के मंच को इस साल Ukraine के कॉज के लिए कैसे इस्तेमाल किया, आपको बताते हैं। अवार्ड्स के दौरान कई आर्टिस्ट ब्लू रिबन और बटन पहने दिखाई दिए, जिन पर लिखा था hashtag With Refugees. The United Nations refugee agency ने Academy अवार्ड के पहले और दौरान ये रिबन सेलिब्रिटीज को दिए थे ताकि वो इसके जरिए Ukraine के रिफ्यूजीज के लिए सपोर्ट दर्शा सकें। United Nations High Commissioner for Refugees के मुताबिक करीब एक करोड़ Ukraine वासी अपने घर छोड़कर जा चुके हैं। The Long Goodbye चौरानवे Oscar अवार्ड्स में लाइव एक्शन शॉर्ट फिल्म की कैटेगरी में जीतने वाली फिल्म। फिल्म के को राइटर और एक्टर Riz Ahmed स्टेज पर अवार्ड लेने आए और कहा, ऐसे डिवाइड करने वाले टाइम में हम मानते हैं कि एक कहानी का काम हमें याद दिलाना है कि कोई हम और वो नहीं है, बस हम हैं। ये उन सभी के लिए हैं जिन्हें लगता है कि वो बिलोंग नहीं करते, जिन्हें लगता है कि वो नो मैंस लैंड में फंसे हैं। आप अकेले नहीं हैं, हम आपसे वहीं मिलेंगे जहां भविष्य है, जहां शांति है। रिज पिछले साल अपनी फिल्म साउंड ऑफ मेटल के लिए भी नॉमिनेट हुए थे, लेकिन जीत नहीं पाए थे। फ्रांसिस फोर्ड कोपोला की फिल्म The Godfather ने इसी महीने अपनी रिलीज के 50 साल पूरे किए हैं। इस मौके पर Academy ने फिल्म को ट्रिब्यूट दी। कोपोला, रॉबर्ट डे नीरो और अल पचीनो को स्टेज पर बुलाया गया। कोपोला ने फिल्म पर काम करने वालों का शुक्रिया अदा किया, फिर दो शब्द Ukraine के लिए कहे, मतलब लिटरली दो ही शब्द। उन्होंने कहा वीवा Ukraine, यानी Ukraine जिंदाबाद। 2018 से Ukraine की आर्म फोर्स इन दो शब्दों को अपने ऑफिशियल सल्यूट की तरह यूज कर रही है। Ukraine में जन्मी American actress mila kunis stage पर फॉर गुड डेज के गाने समहाउ you do को इंट्रोड्यूस करने आई थी। उस दौरान उन्होंने अपनी होम कंट्री के लिए कहा, हाल ही के ग्लोबल इवेंट्स ने हमें बहुत आहत किया है, फिर भी जब आप त्रासदी झेल रहे लोगों की हिम्मत देखते हैं तो उससे मूव ना होना संभव नहीं। 20 मार्च को Ukraine के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने ट्वीट कर कुनिस और उनके पति aston kutcher की तारीफ की थी। कुनिस और कचर ने Ukraine की मदद के लिए 35 मिलियन डॉलर की राशि जुटाई थी। समहाउ you do की परफॉर्मेंस के बाद स्क्रीन पर Academy की तरफ से एक मैसेज आया, लिखा था, फिल्म ऐसे समय में हमारी इंसानियत बयां करने का एक जरिया है, लेकिन हकीकत ये है कि Ukraine के लाखों परिवारों को खाना, मेडिकल केयर और साफ पानी चाहिए। रिसोर्सेज की कमी है और हम एक ग्लोबल कम्युनिटी होने के नाते बहुत कुछ कर सकते हैं।
ऑस्कर में Ukraine पर की गई बात को बात कम और चुप्पी ज़्यादा समझा जा रहा है। बाकी Ukraine में युद्ध के वक्त अमेरिकी film maker Sean Penn भी वहीं मौजूद थे और डॉक्यूमेंट्री शूट कर रहे थे। ऑस्कर से दो दिन पहले उन्होंने सीएनएन से बात करते हुए कहा था, अगर Academy ज़ेलेंस्की को स्पीच देने के लिए नहीं बुलाती तो वो अपने ऑस्कर अवार्ड्स को गला डालेंगे। शॉन मिस्टिक रिवर और मिल्क में अपनी एक्टिंग परफॉर्मेंस के लिए दो ऑस्कर अवार्ड जीत चुके हैं। आपके लिए ये खबर लिखी हमारे साथी यमन ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए Lallantop Cinema. शुक्रिया।